थाना हासवर छेतर के गराम सायद पूर लेड़ुआ डी में बहुत ही मामूली बिवाद को ले करके तीन बेक्सियों ने एक बेक्स की हत्या कर दी पताया गया कि गाव निवासी धिरश कुमार की बाराद अतवार को गराम माडर मुग गई थी वहाँ नाज को ले करके दो पक्सियों में बिवाद हो गया सुनीर कुमार पुत्र दयाराम निवासी गराम शैद पुलिवडी इनके द्वारा हस्तेक छेव करने और समझाने से लोग मान गए परंद राद में बाराद वापस आने के बाद सुनीर अपने घर दालान में सो रहा था कि राद में दो बजे घंश्याम पुतर बहादूर उमर 30 साल अमबेश पुत्र सहाय उमर 40 साल दिली पुत्र राजेश उमर 35 साल इन लोगों ने मिल करके सुनील कुमार की हत्या कर दे डंडा से पिट-पिट करके माट डाला उसकी बच्ची भी उसके पास हो रही थी और थाना परभारी हस्तवर सुनील कुमार पांडरे बताया कि तीनों आरोपियों को जजवा गरा में बाग में से गिरफ्तार करके खोड भेजा गया कोड ने उन लोगों को जेल भेज दिया इन लोग के खिलाब धारा 302 और धारा 120 भी लगाई गई है सुचना पर अपर प्लिस कप्तान विशाल पांडे स्रीयो टांडरा शुभम सिंग भी पहुँचे और पुलिस फोर्स को जिशा निर्देश दिया पुलिस फोर्स ने उन लोगों को हत्यारों को गिरफतार करके उनके पास उनकी निशानदई पर डंडा भी बाहत का जो जिसे मारा सा बरामत किया गया है यह है ठाना परभारी सुनिल कुमार पांडे बताया गया कि मिर्टक सुनिल कुमार के वले एक पुतरी है जिसकी आयूँ शेवर्स है इसके भाई अनिल कुमार की तहरीर पर थाना में मुकदमा दर्ज किया गया है कि पेशने वीपी नूद दुए फारी हतोर की वीडियो रिपोर्ट अगर भाई यह रिपोर्ट पसंद आयो तो हमारे चैनल को अब दो क्राइब करें आव लाइब करें महरबानी होगी शुक्रिया